हेलो फ्रेंड्स, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो जो होने वाली है वो बहुत दुख के साथ मैं बता रहा हूँ, मुझे बनाना पड़ रहा है, क्योंकि ये वीडियो दो तरह से बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहली कि ये जो वीडियो है, पहले मैं बता दूँ, ये नौ साल की बच्ची का वीडियो है, ठीक है, जिनके पिता ने इनका हाथ भेजा, बड़े परेशान हैं बेचारे, इनकी बच्ची को ब्लड कैंसर है, ठीक है, और ये इलाज करवा रहे हैं। तो मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है, मेरा जो इन मतलब है वीडियो बनाने का, वो ये है कि दुआ में बहुत ताकत होती है, ठीक है। तो हमारे जितने व्यूवर्स हैं जो भी इस वीडियो को देखेंगे, उनसे मैं एक अनुरोध करूंगा, एक आग्रह है उनसे कि वो लोग इस बच्ची के सलामती के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए ज़रूर दुआ करें, ठीक है, क्योंकि स्टार्टिंग फेज़ है, मे बी पॉसिबिलिटीज़ हैं कि इन बच्ची की समस्या दूर हो सकती है, ठीक हो सकती है, ठीक है। और इनके पिताजी का ये जानना था, क्या आपको इस हथेली के हिसाब से लग रहा है कि ये ठीक हो जाएंगी? देखो, कोई भी माँ बाप अपने बच्चों के लिए अच्छा ही सोचता है। तो मैं ईश्वर नहीं हूँ, मैं गॉड नहीं हूँ, मैं कभी अपने आप को भगवान नहीं मानता, न मैं कभी अपनी लाइफ में मानूंगा। लेकिन मैं इतना ज़रूर बता सकता हूँ कि जीवन रेखा हथेली पे अच्छी है, बाकी बहुत से लाइन है, और ऐसा क्यों हुआ इनके जीवन पे, इस योग के विषय में भी मैं चर्चा करूँगा, ठीक है। तो तो इस इनके पिता का ये एक सवालात था मेरे से, तो मैं इनका जवाब देने का पूरा कोशिश करूंगा और मैं आपके लिए दुआ करूंगा। और जितने भी लोग हैं वो जो इस वीडियो को देख रहे हैं, तो प्लीज़ आपसे request है, निवेदन है कि इस बच्ची के लिए दुआ ज़रूर करें। दुआ में बहुत ताकत है, प्रार्थना में बहुत ताकत है, ठीक है। तो और दूसरी चीज़, इनके पिता इतने खुददार हैं ना, इतने खुददार हैं कि मैं उनको सल्यूट करता हूँ, ठीक है। मैंने उनसे कहा कि सर अगर आप चाहते हैं तो मैं अपने चैनल पर मैं भी कुछ आपको चैरिटी करूंगा और अपने चैनल पर भी मैं बोलूंगा, बहुत से अच्छे लोग हैं जो आप जो भी उनके बन पड़े, जो भी वो दे पाएँ वो ज़रूर देंगे, क्योंकि आजकल अच्छे लोगों की कोई कमी नहीं है, अच्छे लोग हैं। तो उनके पिताजी ने ये कहा, देखिए सर हमारे हॉस्पिटल से मुझे खर्च मिल जाते हैं, तो मैं वो रो रो के बात कर रहे थे, ठीक है, बहुत इमोशनल थे वो, और मैं उनके दर्द को बखूबी समझ सकता हूँ, बखूबी समझ सकता हूँ, मैं ज़रूर प्रार्थना करूँगा। तो वो उन्होंने कहा मुझसे कि देखिए सर ऐसा है कि हमें हॉस्पिटल से मिल जा रहा है, तो मैं अपने स्वयं के खर्च के लिए मैं दूसरे से पैसे नहीं लूँगा, मैं क्यों लूँ, ठीक है। तो वो बेचारे अभी बहुत कष्ट में हैं, उनकी भी पाम की मैं वीडियो ज़रूर करूँगा, ठीक है। मैं जो कर पाऊँ, मैंने कहा कि मैं सर आपके लिए जो कर पाऊँ मैं उसके लिए कभी पीछे नहीं हटूँगा, मैं करूँगा। तो ये वीडियो मेरी इसी आधार पे है, इसी पॉइंट ऑफ व्यू पर है कि आप लोग ज़रूर से ज़रूर से इस बच्चे के लिए दुआ करें।
और मैं ये बात तीन चार बार इससे रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे दिल से है, मुझे दिल से एक दुआ है इस बच्ची के लिए, दिल से एक तमन्ना है, दिल से एक ख्वाहिश है कि कोई एज नहीं है इस बच्ची की, ये बच्ची यथाशीघ्र जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए और अपने ज़िंदगी को अच्छे तरीके से जिए। तो ये तो थी एक इंसानियत वाली बात। अब मैं कुछ योग के विषय में चर्चा करूंगा, क्यों ऐसा हुआ और क्यों मैं ये कह रहा हूँ कि मे बी चांसेस है, मे बी पॉसिबिलिटीज़ हैं कि ये ठीक हो जाए। अब देखो हंड्रेड परसेंट मैं क्या इस दुनिया में कोई इंसान के बस की बात नहीं है वो बता सकता है कि ये सब चीज़ों के विषय में, लेकिन हम एक प्रोबेबिलिटी के आधार पे कोई कार्य करते हैं, संभावनाओं के आधार पे करते हैं, ठीक है। तो मेरा जो ये पामिस्ट्री का करियर है, इसमें बहुत से ऐसे केसेस आए हमारे पास, तो मैं पर्सनली उनके लिए जो मैं ईश्वर से उनके लिए हमेशा दुआ करता हूँ, हमेशा मैं दुआ करता हूँ कि वो भी किसी की बच्ची है, हमारे भी परिवार हैं, आपके भी परिवार होंगे, तो हम जितना हम अगर इनके लिए कुछ कर नहीं सकते तो हम इनके लिए दुआ तो कर सकते हैं और वो इनके लिए ज़रूर दवा का काम करेगी, ये मैं शत प्रतिशत बोल रहा हूँ, ज़रूर करेगी, ठीक है। तो क्या ऐसे योग थे, क्यों ऐसी ऐसे बीमारियों का योग इनके जीवन पे लगा? तो अगर आप इनकी पूरी ग्रहों को देखोगे ना, तो पूरी ग्रहों में डिस्ट्रैक्शन आपको दिखेंगी। बहुत से पामिस्ट क्या करते हैं ना, इन सबको अच्छी अच्छी लाइनें बता देते हैं, अच्छी अच्छी लाइनों से जोड़ देते हैं। तो मैं इसका कभी सपोर्ट नहीं करता, क्योंकि अच्छी लाइनें को दिखाना नहीं पड़ता, ढूंढना नहीं पड़ता, वो पार्टिकुलरली कुछ जगहों पे बनती हैं। तो ये सब जो बेसिकली लाइन है ना, ये ग्रहों पे अवरोध है, ठीक है। मंगल पे देखो बहुत सी लाइनें, मतलब इनके पूरे पाम पे, मैंने दूसरा पिक भी देखा, आपको ठीक से दिख भी रहा होगा कि पूरे पाम पे बहुत डिस्ट्रैक्शन आपको दिख रहा है, सब जगह इनके डिस्ट्रैक्शन है इनके पाम पे, हथेली पर, मतलब सारी चीज़ें कटी कटी नज़र आ रही हैं इनके पाम पे, मतलब ये अवरोध है, ये टेंशन है। तो बेसिकली ये कब क्रिएट होता है, तो एक दोष है इस काल सर्प दोष। बहुत से बच्चों का देखा जाता है हथेली पर कि अगर वो दोष निहित होता है तो ये इन चीज़ों की स्थितियाँ हथेली पे बनती है, ठीक है। तो उनमें कुछ ना कुछ डिफेक्ट होते हैं, ये मैंने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से गेन करा है। तो इनके लिए इतनी दिक्कत है, ठीक है। तो इनको स्टार्टिंग फेज है और पता भी चल गया, इनकी इलाज भी चल रही है। अब मैं ये बोलता हूँ कि इनकी ग्रहों में स्ट्रेंथ है, हाँ शुक्र बहुत डैमेज जा रहा है, और अगर आप मंगल ठीक से फील करोगे तो ये भी कुछ ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, ठीक है। चूँकि मंगल ब्लड का कारक है, तो चूँकि खून तो बनते होंगे, लेकिन उसमें डिफेक्ट है, उसमें कैंसर है, इट मीन्स कि उसमें कोई परेशानी है, प्रॉब्लम है। तो ऐसा है कि इनकी हथेली पे और जो ग्रह है ना वो ठीक ठाक हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है, मुझे ऐसा फील हो रहा है, जीवन रेखा भी इनकी हथेली पे काफ़ी पूर्ण है, माइंड रेखा अच्छी है, तो ये बहुत स्ट्रांग होंगे अंदर से, ठीक है। थंब भी काफ़ी अच्छे रिप्रेजेंट करे, काफ़ी स्ट्रांग थंब है इनकी हथेली पर। तो मुझे एक अंदर से एक फीलिंग आ रही है कि ये ठीक हो जाएंगी, ठीक है। अब देखो हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं होता, ठीक है, कुछ भी नहीं होता हंड्रेड परसेंट, लेकिन मैं भगवान से दुआ करूंगा ये ठीक हो जाए, और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये रिकवर करेंगी, ठीक है, ये ज़रूर रिकवर करेंगी, मुझे ऐसा फील हो रहा है अंदर से।
और मैं हमेशा चाहूँगा कि ये रिकवर करें, क्योंकि भविष्य इनका अभी रखा हुआ है, इनकी कोई अभी एज नहीं है, नौ साल की आयु है, कोई भी एज नहीं है। पिताजी बहुत परेशान हैं और इनके घर में क्या बीतता होगा वो मैं समझ सकता हूँ, वो भली भांति जो हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं वो भी समझ सकते हैं। अब आप ये मत सोचना गुरुजी अपनी वाहवाही लूटने के लिए वीडियो कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। मैं बस एक ही मेरा मकसद है, एक ही मेरा इसके लिए उद्देश्य है कि आप लोग प्लीज़ जो भी इसको देख रहे हैं इस बच्ची के लिए दुआ करें, प्लीज़ इस बच्ची के लिए दुआ करें, ठीक है। अब जो ईश्वर की मर्ज़ी होगी, जो चीज़ें ईश्वर ने इनके लिए सोच के रखी होंगी, अब उसके तो उसका तो कोई काट नहीं है, उसको ना तो मैं बदल सकता हूँ, ना आप बदल सकते हैं, ना कोई भी इंसान में इतनी कैपेबिलिटी को उसको बदल सकता है। लेकिन एक इंसान के द्वारा अगर प्रार्थना किया जाए, भगवान के, भगवान से किसी चीज़ के लिए दुआ किया जाए, तो फिर भगवान का भी थोड़ा सा नज़र बनता है, थोड़ा सा भगवान हो सकता है इनके कुछ पिछले जन्म के कर्मों की वजह से ये दुख इनको हुआ, लेकिन अभी तो इनका कोई एज नहीं है, तो भगवान की दृष्टि इनके पर भी पड़े और जल्दी से जल्दी इनको ठीक कर दे, जल्दी से इनको रिकवर कर दे, ठीक है। और जो इनकी ग्रह है ना, बृहस्पति इनका ठीक ठाक है, ठीक है। तो ये बेसिकली इनको सपोर्ट मिल जाएगा इनके लाइफ में, इलाज के पैसे मिल जाएंगे। तो अभी मैं इनका कोई करियर नहीं देख रहा हूँ, कुछ चीज़ें नहीं देख रहा हूँ, बस ये वीडियो बनाने का पॉइंट ऑफ व्यू था। इनके पिता के लिए मैं एक आश्वासन दे रहा हूँ, क्योंकि जब इंसान कोई डूबता है ना तो उसको आप थोड़ा सा सहारा देते हो ना, तो फिर वो इंसान सोचता है ना कि मुझे अब मुझे हिम्मत आ गई। जिनके पिता में वो हिम्मत की मुझे कमी दिखी थी, इस वजह से मैंने ये वीडियो किया, ताकि आप लोग के सपोर्ट की वजह से, आप लोगों के दुआ की वजह से इनके पिता को हिम्मत मिलेगा, ठीक है। तो ये जो है इनकी हथेली, इस पर जीवन रेखा मैंने बहुत अच्छी देखी, ठीक है। और देखो टेंशन्स तो हैं, ऑब्वियस सी बात है, इतनी बड़ी प्रॉब्लम है तो टेंशन के बिना प्रॉब्लम तो आएगी नहीं, कटवर्ट दिख रही है, लेकिन आगे चल के कुछ प्रोग्रेस रेखा भी दिख रही है। इसका मतलब ये नहीं इनके हथेली पर प्रोग्रेस रेखा कोई दूसरा मतलब होगा, मतलब ये होगा कि इनको ताकत मिलेगा, इनको एनर्जी मिलेगा उस बीमारी से लड़ने का, ठीक है, रिकवर जल्दी करने का। अब ये बीमारी क्यों हुई, इसका रीज़न तो ईश्वर से आप जाके पूछो, लेकिन हथेली पर ना कुछ चीज़ें मुझे दिख रही हैं जो कि जनरल हथेली पर नहीं दिखते। बहुत सी लाइनें दिख रही हैं मुझे, बहुत सी लाइनें दिख रही हैं। ये बेसिकली ना ये अच्छी लाइनें नहीं मानी जाती, अच्छी लाइनें का कुछ टर्म एंड कंडीशंस होता है, ठीक है, जो मैं अलग अलग वीडियो में दिखाता हूँ। तो ये जो बहुत सी लाइनें ना, ये सब ग्रहों पर पर्दा डाल दी, मतलब सब ग्रहों के इफेक्ट में दूषित क्रिएट, दोष क्रिएट कर दिया। अब देखो कैसे, अब राहु लाइन आपके जीवन रेखा को बराबर काटे तो आपके जीवन में ऑब्स्टेकल आते हैं, और ये श्योर एंड सर्टन है कि जिस पीरियड में आपकी राहु लाइन काटेगी उस पीरियड में आपको समस्या आनी है, ये तय वाली बात है। तो इनके पूरे पाम पे आपको फील हो रहा वही है। तो बेसिकली मैं जो इस रीज़न को समझ रहा हूँ, अब कुछ पामिस्ट इसको गलत कर दे तो अलग बात है, लेकिन मेरे पर्सनल अपने एक्सपीरियंस से जो मैं इस चीज़ को समझ पा रहा हूँ। अब मैं देखो थोड़ा सा भावनात्मक इंसान हूँ, ठीक है। अब मैंने, मेरे पास कोई चीज़ ज्ञान है ना, तो मैं चाहता हूँ उसका सदुपयोग हो, ठीक है, ना कि दुरुपयोग। तो मैं हमेशा सदुपयोग करने के लिए जाता हूँ, ठीक है। तो मैं इस सदुपयोग के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ कि मेरे जो पॉइंट ऑफ व्यू सोचने का वो ये है कि इस वजह से इनको प्रॉब्लम हुई, क्योंकि सारे ग्रहों पर इनकी स्थिति देखो, सब चीज़ें रुकावट भरी दिख रही हैं आपको, सारी पाम पे स्थितियाँ ऐसे दिख रही हैं, तो इस वजह से मेनली मुझे दिक्कत दिख रही है, ठीक है। लेकिन ग्रहों की कंडीशन अच्छी है तो भगवान ने सही समय पर बता दिया, सही समय पर इलाज स्टार्ट हो गया, इलाज में सपोर्ट हो रहा है, तो रिकवर इंसान करते हैं, इन चीज़ों में भी रिकवर इंसान करते हैं। पूरी रिकवरी तो एक प्रॉब्लम वाली चीज़ है, लेकिन बचपना हो सकता है मे बी चांसेस, लेकिन रिकवर करते हैं लोग बाग। और जीवन रेखा अच्छी है तो दिक्कत नहीं है। दूसरा पिक मैं दिखाता हूँ दूसरे पाम का, ठीक है। अब ये देखो इनके दूसरे पाम का, इस पाम पर भी कुछ आपको ऐसी स्थितियाँ दिख रही होंगी, चंद्रमा और मंगल कितना वीक आपको दिख रहा है, दिख रहा है। और देखो ये जो चार ग्रह आगे के हैं उस पर कोई चीज़ आपको समझ नहीं आएंगी, चारों बगल टेंशन है, सूर्य पर क्रॉस क्रॉस क्रॉस, बस क्रॉस क्रॉस, और चारों बगल इनके टेंशन दिख रहे होंगे, चंद्रमा पर क्रॉस, डिप्रेशन, शुक्र खराब, मंगल खराब। तो ये चीज़ों का जो प्रॉब्लम इनकी हथेली पर दिख रहा है ना, इस वजह से इनको ये प्रॉब्लम हुई। और इनका मैं कोई फ्यूचर प्रेडिक्शंस नहीं कर रहा हूँ, बस मैं ये प्रेडिक्शन कर रहा हूँ और ये दुआ कर रहा हूँ कि इनकी स्थिति जल्दी ठीक हो जाए, क्योंकि ये अगर पता चला है तो जीवन रेखा पर स्थितियाँ सही हैं, जीवन रेखा बहुत अच्छी है तो ये दीर्घायु का सेंस लेती है। तो लेकिन बाकी जो ग्रह है ना, ये चार ग्रह मेन ऊपर के बहुत फॉल्ट, बहुत दिक्कत वाली दिख रहा है। और फेट लाइन का भी कोई वैसा कोई विशेष मुझे योग नहीं दिख रहा है इनकी हथेली पर कि कोई बहुत योग अच्छा है, लेकिन इन चारों जगह पे बहुत रैसेस है, ये पूरी राहु लाइन है जो कि बहुत परेशान की है। प्लीज़ मेरे भाई, मेरे पामिस्ट जो भाई लोग हैं, प्लीज़ ये मत करना कि इनको कोई योग बना देना, अब ये अच्छे योग नहीं होते, ठीक है। तो आप टेंशन मत लो, इनके पिताजी के लिए मैं एक बोलना चाह रहा हूँ, जीवन रेखा अच्छी है, आपकी बेटी रिकवर कर सकती है, बस आप भगवान की आराधना करो, दुआ करो, सूर्य भगवान, बृहस्पति भगवान, मंगल देवता, सबकी पूजा पाठ करना शुरू करो, सबके रिगार्डिंग काम करना शुरू करो। सारे पूजा मैंने इनको फ़ोन पे बताया, ठीक है, और मैं ऐसे भी बोल रहा हूँ, सबकी शुरू शुरू करो। और विष्णु भगवान, बृहस्पति भगवान की तो विशेष आराधना करें आप, उन भगवान में इतनी ताकत है ना, इतनी ताकत है, अगर उनकी दृष्टि अभी पड़ जाए ना, अभी मैं ये बातें बोल रहा हूँ मेरे गूस गूस बम्स आ गए हैं, मतलब इतनी ताकत है विष्णु भगवान में, वो अगर चाह लेना, वो अगर चाह ले तो शत प्रतिशत आपके जीवन में आपके दुखों की परसेंटेज में कमी आ सकती है, ठीक है। बस आप उनकी आराधना शुरू करो, सूर्य देवता की आराधना शुरू करो, भगवान चाह लेना, ईश्वर चाह ले तो कुछ भी चीज़ें पॉसिबल है। चमत्कार नाम ही है ईश्वर का, ईश्वर का दूसरा नाम चमत्कार है। जो चीज़ें सब जिन चीज़ों को दुत्कार देता है, सब लोग जिन चीज़ों को दुत्कार देते हैं, सपोर्ट नहीं करते, उनको ईश्वर अपनाता है, ठीक है। देने वाला ईश्वर है, इंसान कोई कुछ लेके नहीं आया ना कुछ दे के जाएगा, ठीक है। जो भी करता है, जो भी करता धरता ईश्वर है। सब लोग आपसे परे हो जाएं, सब लोग आपसे नाराज़ हो जाएं, बस ईश्वर आपसे नाराज़ ना हो। और ईश्वर कभी अच्छे इंसान से नाराज़ नहीं होते। इनके पिताजी बहुत अच्छे इंसान हैं और मैं दिल से तमन्ना करूंगा, दुआ करूंगा इनके लिए इनकी बेटी यथाशीघ्र जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए, ठीक है। तो जीवन रेखा अच्छी है और ये अगर ये ठीक हो जाए तो आगे इनके जीवन में उन्नति भी मुझे दिख रही है, जो कि इनके लगभग चौदह वर्ष की आयु से स्टार्ट होंगी। तो चौदह वर्ष की आयु से इनकी उन्नति स्टार्ट होंगी, जो कि ये हो सकता है, मेरी पॉसिबिलिटीज़ हैं कि ये जल्दी जल्दी बहुत तेज़ी से रिकवर करें, ठीक है, और आगे कुछ अच्छा भी करें लाइफ में, ठीक है। तो आप टेंशन मत लो, मैं इनका फिर से इनका मैं एनालिसिस करूँगा कुछ दिनों के बाद, ठीक है। अभी कुछ बहुत सी रेखाएं क्लियर नहीं आ पा रही हैं। जो मेन मेरा पॉइंट था वो मैं बताया आपको कि ये प्रॉब्लम इस वजह से हुई, तो स्थितियाँ वैसी बहुत गंभीर नहीं है, जीवन रेखा अच्छी है, माइंड रेखा अच्छी है, तो हो सकता है कि रिकवर ये कर जाए, ठीक है। तो बस आप लोग से request है, मैं बार बार ये चीज़ कह रहा हूँ कि प्लीज़ इस बच्ची के लिए दुआ करें। इसकी थंब देखो कितनी स्ट्रांग है, बच्ची बहुत स्ट्रांग होगी अंदर से, बच्ची में बहुत पोटेंशियल होगी, बच्ची को बहुत ताकत दी है। आप भगवान हर चीज़ तो नेगेटिव नहीं डाल सकते ना। सूर्य की फिंगर कितनी स्ट्रांग है, हिम्मत होगा बच्ची की। देखो आप बुद्ध फिंगर कितनी सही है, तो बोल भी अच्छी लेती होगी और सब कुछ समझने वाली होगी, बचपन से समझदार होगी। तो ये सब पॉजिटिव वे में जाए, इनको लड़ने की ताकत देगा और ये लड़ेगी और ये जीतेगी, ठीक है। अगर आप बस इतना करना कि आप इनके लिए दुआ करना, ठीक है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।